ओम नमो भगवते वासुदेवाय। आप सभी को कार्तिक के इस पावन महीने की बहुत सारी शुभकामनाएँ। कार्तिक मास की पहली एकादशी को रमा एकादशी कहते हैं। वैसे तो कार्तिक का महीना पूजा के लिए बहुत ज़्यादा शुभ फलदायी और महत्वपूर्ण महीना होता है और इसकी एकादशी तो और भी महत्वपूर्ण होती है और कार्तिक मास का हिंदू धर्म में विशेष महत्व भी बताया गया है। ऐसे में कार्तिक मास में आने वाली एकादशी का महत्व भी बहुत गुना बढ़ जाता है। रमा एकादशी का व्रत रखने से व्यक्ति के जीवन में सुख समृद्धि आती है और इस बार रमा एकादशी पर बहुत ही शुभ योग भी बन रहे हैं। इसीलिए इस व्रत को करने से व्यक्ति को दोगुना अधिक फल मिलेगा। तो आइए जानते हैं कि एकादशी कब है। इस बार रमा एकादशी पर हरिवासर लग रहा है और शास्त्रों के अनुसार हरिवासर में व्रत करने से व्यक्ति को बैकुंठ में स्थान मिलता है। एकादशी तिथि का आरंभ 27 तारीख को सुबह पाँच बजकर चौबीस मिनट पर हो रहा है और 28 तारीख को सुबह सात बजकर इक्यावन मिनट पर एकादशी तिथि का समापन हो रहा है। इसीलिए दोनों ही दिनों में उदया तिथि की अगर देखा जाए तो दोनों तिथि में सूर्य उदय के समय एकादशी तिथि उपस्थित है, परंतु हम जो दशमी तिथि में विस्तारित एकादशी होती है उसका व्रत नहीं रखते। जो द्वादशी में एकादशी तिथि विस्तारित होती है उसी का ही व्रत रखते हैं। इसीलिए हम इस व्रत को 28 तारीख को ही करेंगे। और यदि मैं बात करूं व्रत के पारण की, तो आपको उनतीस तारीख को सुबह दस बजकर उनतीस मिनट से पहले पहले व्रत का पारण कर लेना होगा। ऐसी मान्यता है कि जो व्यक्ति हरिवासर में एकादशी का व्रत रखते हैं उसे बैकुंठ में धाम में वास मिलता है। और धार्मिक मान्यताओं के अनुसार जब एकादशी तिथि दो दिन उदया तिथि में होती है तो हरिवासर योग बनता है। इस बार ऐसा ही संयोग बन रहा है और ये बहुत दुर्लभ संयोग होता है। यदि इस दिन कोई जाने अनजाने में भी व्रत कर ले तो भी श्री हरि विष्णु भगवान और माता लक्ष्मी की असीम कृपा प्राप्त होती है। रमा एकादशी का बहुत महत्व है। कार्तिक कृष्ण की एकादशी जिसका नाम है रमा। ब्रह्म वैवर्त पुराण के अनुसार रमा एकादशी का व्रत करने से सब पापों का विनाश होता है और भगवान की असीम कृपा तो मिलती ही है। यदि आप व्रत रखने में असफल हैं तो आप कोशिश कीजिए कि कम से कम इस दिन आप अनाज यानी कि रोटी तो बिल्कुल भी ना खाएं, बाकी आप कुछ भी और ले सकते हैं। और यदि संभव हो कि पूरा व्रत रख पाएँ तो अवश्य रखें।
और यदि आपको लगे कि आप रोटी भी नहीं छोड़ सकते तो कोशिश कीजिए कि आप इस पावन एकादशी के दिन अत्यधिक नाम जप करें और कथा तो अवश्य सुनें। कथा सुनने के लिए आप हमारे इस YouTube channel को सब्सक्राइब कर ले। जब भी हम वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको मिले, इसीलिए बेल आइकन भी दबा लीजिए। कार्तिक के पावन महीने में रोज़ आपको नई नई कथाएं सुनने को मिलती रहेगी, इसीलिए मेरी आप सबसे गुजारिश है कि सब्सक्राइब ज़रूर करें, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें ताकि इस दुर्लभ रमा एकादशी का महत्व सबको पता चल सके। हरे कृष्णा।